आप देख रहे हैं India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपके साथ मैं रचना बंसल। पाकिस्तानी महिला seema haider जब से हिंदुस्तान में आई है, हर किसी की जुबान पर उसी का नाम है। छोटे बच्चे seema haider की बात कर रहे हैं, बड़े-बड़े बुजुर्ग भी पूछते हैं कि भाई seema haider को लेकर अपडेट क्या है, या फिर अगर किसी को नाम याद नहीं होता तो वो ये पूछते हुए नजर आते हैं वो जो, जो पाकिस्तान से महिला आई थी उसका हुआ क्या। हमने आपको अपडेट दिया था कि यूपी एटीएस की टीम ने जांच का शिकंजा बढ़ा दिया है सीमा से, उसके प्रेमी सचिन से और सचिन के पिता से लंबी पूछताछ हुई है। अब ताज़ा अपडेट यह है, अभी तक तो सेफ हाउस में रखा गया था सीमा और सचिन को और उसके पिता को, जिनसे घंटों लंबी पूछताछ हुई है, लेकिन अब सीमा सचिन के रबूपुरा वाले घर में वापस आ गई हैं, यानी कि जो पूछताछ की प्रक्रिया है वो पूरी हो गई है, ये हम कह सकते हैं। बीच में खबर ये भी आई थी कि जो जांच एजेंसियां हैं वो सीमा को वापस पाकिस्तान भेजने की बात कर रही हैं और ऐसा हो सकता है, लेकिन अब जब सीमा रबूपुरा वाले अपने घर वापस आ गए हैं तो तमाम मीडिया चैनल से बात कर रही हैं, India News से भी उन्होंने बात की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मैं नहीं जाने वाली हूँ, जीते जी तो नहीं जाऊंगी, अगर मेरी अर्थी आप भेजना चाहते हैं तो मैं ज़रूर पाकिस्तान चली जाऊंगी, लेकिन जीते जी मैं पाकिस्तान नहीं जाऊंगी। साथ ही उन्होंने कहा है मुझे मोदी जी और योगी जी पर पूरा भरोसा है, अब मुझे पाकिस्तान नहीं भेजा जाएगा। जिस तरीके से मैंने अपना प्यार बताते हुए हिंदुस्तान में एंट्री की है या फिर सचिन से शादी की है, अब कोर्ट मैरिज भी करने की तैयारी है, तो मैं लीगली सचिन की वाइफ हूँ और उसके बदौलत मैं यहाँ हिंदुस्तान में रह सकती हूँ। चार बच्चों को भी साथ लेकर आई हैं seema haider, लेकिन कुछ झूठ पकड़े गए, आ, साथ ही साथ एक से ज़्यादा पासपोर्ट उनके पास से मिले, आ, उनका पाकिस्तानी सिम को तोड़ देना, उनकी पहचान पत्र एक से ज़्यादा मिलना, ऐसे कई सवाल थे जो seema haider को शक के घेरे में ला रहे थे। साथ ही जो जानकारी मिल रही थी वो ये कि seema haider का भाई और चाचा पाकिस्तानी सेना से ताल्लुक़ रखते हैं, वो उसका हिस्सा हैं। लेकिन seema haider ने ऐसे कई सवालों पर चुप्पी साध ली, लेकिन कई सवालों का जवाब दे दिया है। और ये सूत्रों के मुताबिक खबर है, जो जांच एजेंसियां जांच करती रहीं, पूछताछ करती रहीं seema haider से, कि अब तक seema haider के पाकिस्तानी जासूस होने की कोई खबर, ऐसा कोई इनपुट नहीं मिला है। ऐसे में हो भी सकता है कि ये जो प्यार के दम पर सीमा ने सीमा लांघ कर हिंदुस्तान में प्रवेश किया, सचिन के घर आ गई सचिन की दुल्हन बनने के लिए, हो सकता है ये सपना पूरा हो भी जाए, क्योंकि अभी तक ऐसा कोई भी सबूत seema haider के खिलाफ नहीं मिला है। और अब मीडिया से खुलकर बात करने का सिलसिला seema haider के लिए फिर से शुरू हो गया है, यानी कि फिर से कैमरे पर लाइट कैमरा एक्शन होगा, फिर से seema haider खुलकर बातें करेंगी, फिर से seema haider बताएंगी कि वो सचिन के प्यार में डूबी हुई हैं और इसीलिए अपना मुल्क छोड़कर वो यहाँ हिंदुस्तान आ गई हैं, हिंदू धर्म अपना लिया है, राधे राधे का जाप करती हैं, भगवान की पूजा करती हैं और अब यहाँ हिंदुस्तान में ही रहना चाहती हैं, चाहे उन्हें जेल में रखा जाए, चाहे सचिन के घर में रखा जाए, लेकिन किसी भी कीमत पर वो पाकिस्तान वापस नहीं जाएंगे। seema haider की ये स्टोरी आपको कैसी लगती है, कैसे प्रभावित होते हैं आप seema haider से या फिर उसकी अब तक की इन डिटेल से, इस कहानी से? कमेंट सेक्शन में बताइएगा।